सो गाइज अभी आपने जिस वीडियो को देखा उसी वीडियो का ट्यूटोरियल मैं आपको देने वाला हूं, क्योंकि ये वीडियो जो है Instagram Reels पर भी ट्रेंड में चल रहा है और आपको ये वीडियो बना के जरूर अपलोड कर देना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो का वायरल होने का चांस बहुत ज्यादा है और इस वीडियो को बनाना बहुत ही आसान है। इसके लिए आपके पास या तो पांच फोटो होना चाहिए, आप पांच फोटो डाल के भी बना सकते हो या एक वीडियो चार फोटो डाल के बना सकते हो। और इसे बनाने के लिए आपको दो एप्लीकेशन का जरूरत पड़ेगा। पहला एप्लीकेशन का नाम है कैपकट एप्लीकेशन। कैपकट एप्लीकेशन आप गूगल से डाउनलोड कर सकते हो क्योंकि ये प्ले स्टोर पे नहीं मिलेगा, इंडिया में बैन है। और दूसरा तरीका यह है कि इस कैपकट एप्लीकेशन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन करके वहां से भी डाउनलोड कर सकते हो। और दूसरा एप्लीकेशन है वीपीएन ऐप। वीपीएन ऐप आपको गूगल प्ले स्टोर पे मिल जाएगा, बहुत सारे, आप किसी को भी इंस्टॉल करके यूज कर सकते हो। मैं यहाँ पे क्विक वीपीएन यूज करने वाला हूँ, ये भी आपको गूगल प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। उसके बाद आपको वीडियो कैसे एडिट करना है, इफेक्ट कैसे लगाना है, चलो मैं आपको सीधे ऐप पे लिए चलता हूं और वहां पे आपको बताता हूं। तो सबसे पहले आपको क्विक वीपीएन एप्लीकेशन को ओपन करना है। यहाँ पे सिंगापुर सेलेक्ट करके इस एरो पे क्लिक करना है। तो यहाँ देख सकते हो वीपीएन कनेक्ट हो चुका है। वीपीएन जैसे ही कनेक्ट कर लोगे आपको कैपकट एप्लीकेशन को ओपन करना है। कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। न्यू प्रोजेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और ये आपके गैलरी में लेकर आपको चला आएगा। आप चाहें तो पांच फोटो ले सकते हो या एक फोटो चार वीडियो। तो यहाँ पे एक वीडियो है, इसे मैं सेलेक्ट करता हूँ और फोटो से किसी चार फोटो को हम सिलेक्ट करते हैं। तो लॉकी को सिलेक्ट करते हैं, यहाँ पे ब्लैक पैंथर को सिलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ Captain America, Thor, Iron Man है और इस जगह पे मैं इस सभी को सिलेक्ट करता हूँ। तो मैंने चार फोटो सिलेक्ट कर लिया, एक वीडियो, फिर आपको ऐड पे क्लिक कर देना है। तो देख सकते हो कि यहाँ पे सभी के सभी चीज़ आ चुके हैं। अब अगर आपने वीडियो लिया है शुरू में तो वीडियो के साउंड को ऑफ करना है तो वीडियो पे क्लिक करो, वॉल्यूम पे क्लिक करके इसे कर दो जीरो और ओके। तो देख सकते हो इसका साउंड जो है यहाँ पे ऑफ हो चुका है। अब इसके नीचे आपको वो साउंड लगाना है जिस साउंड पे हम beat sync effect लगाने वाले हैं। साउंड का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड कर सकते हो या मेरे टेलीग्राम चैनल से भी आप उसे डाउनलोड कर सकते हो। तो ऐड ऑडियो पे आपको क्लिक करना है, यहाँ पे साउंड्स का ऑप्शन है, इस पे क्लिक करना है और इस जगह पे फ्रॉम डिवाइस का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करना। तो यहाँ पे वो साउंड है, इस पे क्लिक करते हैं। तो देखो साउंड जो है वीडियो के नीचे आ चुका है। अब इसी साउंड के ऊपर बीट सिंक के हिसाब से आपको वीडियो लगाना है। तो यहाँ पे देखो मैं आपको बता देता हूँ कि कितना कितना तक आपको फोटो रखना है और वीडियो रखना है। तो देखो जहां पर भी ये साउंड ज़्यादा बड़ा हो जा रहा है ना, देखो यहाँ पे बड़ा हो जा रहा है, तो इस पॉइंट तक ही आपको वीडियो रखना है। फिर एक फ़ोटो को इस पॉइंट तक रखना है, यहाँ पर भी साउंड बड़ा हो रहा है फिर साउंड का साइज़ देखो यहाँ पर भी बड़ा हो रहा है तो यहाँ तक एक फ़ोटो रखना है। फिर साउंड का साइज़ यहाँ तक बड़ा हो रहा है तो यहाँ तक एक फ़ोटो रखना है। तो इसी चार पॉइंट तक ही आपको फ़ोटो रखना है, फिर आप इफेक्ट लगा दोगे, आपका वीडियो रेडी हो जाएगा। तो देखो सबसे पहले यहाँ पे साउंड बड़ा हो रहा है तो हम वीडियो को इतना तक ही रखेंगे और इधर जो भी एक्स्ट्रा वीडियो है उसे कट कर देंगे। तो इस पर क्लिक करके स्प्लिट करते हैं और इधर के वीडियो को हम कर देंगे यहाँ से डिलीट, ठीक है। तो वीडियो यहीं तक आ गया। अब दूसरा साउंड यहाँ पे बड़ा हो रहा है, ठीक है, तो यहीं तक हमें लौकी का फोटो रखना है, यानी कि आपका फर्स्ट फोटो। तो फिर से इस पर क्लिक करो, स्प्लिट करो और इधर वाले फोटो को कर दो डिलीट। अब ये तीसरा फोटो है, इसको यहाँ तक रखना है, यहाँ पर साउंड बड़ा हो रहा है तो इस पर क्लिक करके फिर स्प्लिट करो और इस वाले को कर दो डिलीट। अब यहाँ पे देखो ये फोटो है, इसको हम यहाँ तक रखेंगे क्योंकि यहाँ साउंड बड़ा हो रहा है, तो इस पर क्लिक करके स्प्लिट करके इसे कर देते हैं डिलीट। अब लास्ट वाला को जो है साउंड के लास्ट तक ही रखते हैं, इधर वाले को करके स्प्लिट करके और कर दो इसे डिलीट। अब देखो वीडियो के लास्ट में कैपकट का वाटरमार्क आता है, आप चाहे तो इसे रख सकते हो या डिलीट कर सकते हो। डिलीट करने के लिए इस पर क्लिक करो और डिलीट पे क्लिक कर दो। तो देखो इस तरह से आपका जो है बीट के हिसाब से आपका फोटो चेंज होगा। आप देख सकते हो यहाँ पे बीट जैसे हो रहा है चेंज हो रहा है, लेकिन इसमें कोई इफेक्ट नहीं है। अभी हम इसमें इफेक्ट लगाएंगे, ठीक है। अब देखो आपको क्या करना है कि आपका फोटो अगर फ्रेम में फिट नहीं हो रहा है तो उसे फिट करना है। जैसे कि ये पूरा फिट है, ये फोटो भी फिट है, लेकिन ये फिट नहीं है, ऊपर में थोड़ा ब्लैक है, नीचे ब्लैक है। तो इसे फिट करने के लिए दो उंगली की सहायता से ऐसे आपको इस पर क्लिक करके और जूम कर देना है, तो ये फिट हो जाएगा। देखो, ठीक है। उसी तरह से लोकी वाले फ़ोटो को हम कर देते हैं। आपका अगर कोई दूसरा फ़ोटो है तो उसे आप ऐसे सेलेक्ट कर लेना, ओके। अब यहाँ पे देखो आपको इफेक्ट लगाना है, उसके बाद आपका वीडियो एकदम रेडी हो जाएगा। अब देखो गाइज यहाँ पे तो ये साउंड सब बड़ा हो रहा था, वहाँ तक मैंने फ़ोटो लगा लिया, लेकिन यहाँ पे देखो दो जगह और साउंड बड़ा हो रहा है, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, तीन जगह हो रहा है। तो देखो फर्स्ट में जो साउंड बड़ा हो रहा है इस पॉइंट पे आपको आना है और यहाँ पे आपको एक इफेक्ट्स का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करना और थोड़ा सा नीचे जाओगे आप तो यहाँ पे एक वाइट फ्लैश आपको मिलेगा, इस पे क्लिक करना और कर देना ओके। अब इस वाइट फ्लैश को आपको एकदम छोटा कर देना, जितना छोटा आप कर सकते हो उतना छोटा कर देना। एक बार इस एरो पे क्लिक करके बैक कर लेना है, एक बार और। अब दूसरे वाले साउंड पे आपको जाना है, फिर से इफेक्ट्स पे क्लिक करना है, फिर से ऐड इफेक्ट और उसी वाले वाइट फ्लैश को एक बार और लेना है आपको। तो हम यहाँ पे वाइट फ्लैश को लेके ओके करते हैं। सेम चीज़ इसे भी जितना छोटा कर सकते हो उतना छोटा कर दो। फिर से एक बार बैक करो। अब इस साउंड यहाँ पर भी बड़ा हो रहा है तो इस पॉइंट पे आना है, इफेक्ट्स पे क्लिक करो, ऐड इफेक्ट, फिर से उसी वाले को लेना आपको, वाइट फ्लैश को, ठीक है। वाइट फ्लैश को मैंने ले लिया, ओके कर दिया। अब आपको यहाँ तक रखना है, जहाँ तक आपका वीडियो है वहीं तक रखना है। तो यहाँ तक हम क्लिक करके इसे कर देते हैं इतना, ठीक है।
इधर का काम कंप्लीट। अब ये जो चार फोटो इसमें shake effect लगाना है ताकि साउंड के हिसाब से ये बीट पे सिलेक्ट हो जाए। तो आपको क्या करना है, इस पे क्लिक करो और यहाँ पे देखो एनिमेशन का आपको ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करना। इन का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करना। फिर देखो आपको बहुत सारे जो है इफेक्ट्स मिल जाते हैं। तो यहाँ पे आपको क्या करना है कि इधर देखो जितने भी shake effect है उसमें से किसी एक को लेना। तो चलो मैं ले लेता हूँ इसको, ओके। और इसे कर दो आप पूरे फोटो तक, जितना बड़ा आपका फोटो है उतना तक इसे बढ़ा दो। फिर इस पर क्लिक करना है दूसरे वाले फ़ोटो पे और इस बार आपको कोई दूसरा लेना है। तो चलो मैं इससे ले लेता हूँ और इससे भी कर देता हूँ पूरा फ़ोटो तक। अब आपको तीसरे फ़ोटो को सिलेक्ट करना है और इससे इस बार ले लेते हैं इसको और इससे कर देते हैं पूरे फ़ोटो तक। फिर इसको सिलेक्ट करके और उसी तरह से आपको जो है कोई दूसरा वाला लेना है तो हम इसको लेके इससे कर देते हैं पूरा फ़ोटो तक। अब वीडियो को हम प्ले करके दिखाते हैं। वीडियो टोटली रेडी हो चुका है तो प्ले करके दिखाते हैं, आप देख लो। फाइनली इफेक्ट के साथ आपका वीडियो रेडी हो जाएगा। अब इसे आपको क्या करना है, अपने मेमोरी कार्ड में सेव करना है। उसके लिए इस एरो पे क्लिक करो। यहाँ पे आपको कुछ छेड़छाड़ नहीं करना, डायरेक्ट एक्सपोर्ट कर दो। जैसे ही एक्सपोर्ट हो जाएगा आपको इंस्टाग्राम के उसी साउंड पे इस वीडियो को अपलोड करना है जो साउंड ट्रेंड में चल रहा है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से आप डायरेक्ट साउंड पे पहुंच सकते हैं। सो गाइस यही था आज का ट्यूटोरियल। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि इस तरह का इफेक्ट आप अपने फोटोज या वीडियो पे कैसे लगा सकते हो। वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। और हाँ, एक कमेंट करके जरूर जाना, क्योंकि आपका एक कमेंट जो है हमें बहुत मोटिवेट करता है यार। तो एक अच्छा सा कमेंट भी कर देना वीडियो के रिगार्डिंग। तो मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।